बिलासकुर में पत्रकारों से बाचित करते हुए म्यांक वेद ने आर्च टू आर्क थ्राइडनल इवेंट के अनुभव सांजा किये उन्होंने कहा कि इसके माध्यम से हौंग कॉंग में रहने वाले भारत के ऐसे अक्षम बच्चों के जरिये चैरिटी का आयोजन किया गया जो पढ़ने लिखने में आसमर्थ हैं खुशी की बात ये है कि जुबेन फांडेशन के सयोग से हौंग कॉंग में 228 माइल्स और 228 बच्चे नाम से आयोजन इस चैरिटी में लगवग 72 लाख रुपे एकत्रित किये गए इसमें हर वर्का सयोग उन्हें पराप्त हुआ है हौंग कोंग के परधानवंतरी ने भी इसकी सरहना की है मयांक ने कहा कि पहले की तरह इस इवन्ट की काम्याबी में भी उनकी पतने का एहम योगदान रहा है अगले साल वे इस इवन्ट में बता और सोलू प्रतिभागी भाग लेंगे इसमें चैरिटी के माद्यम से पैसा जुटाने का प्रयास किया जाएगा जो भी पैसा एकत्रित होगा वे बिलासपुर में समाज कल्यान से जुड़े किसी कारे पर खर्च किया जाएगा गोर्तरवे की पिछले साल आस्ट्रेलिया में अल्ट्रा मैन रिले रेस जीत चुके बिलासपुर के नोवा गाउं के मियांकवेद ने गत 11 से 13 जून तक आर्स्टू आर्क थ्राइडनल इवेंट में भाग लिया इसमें आस्ट्रेलिया के डेविड उनके पार्टनर थे इसके तायत उनोंने लंदन से डोवर तक 145 किलोमीटर की दूरी 19 गेंटे में पूरी की उसके बाद उनोंने इंग्लिस चैनल पार किया कठिन परिश्टितियों से जूचते हुए उनोंने ये टास्क साड़े भारा गेंटे में पूरा किया हालांकि इंग्लिस चैनल की प्राद्यम से करीब 300 किलोमेटर की दूरी उन्होंने 17 घंटे में पूरी की. इंग्लिश चैनल का दिस्टेंस है 32 किलोमेटर, लेकिन टाइड और करेंश की वज़ा से 55 किलोमेटर हमको प्लान की. यह दूरी हमने 12 घंटे में कंप्लीट की और जो दौडने की दूरी हमने 19 घंटे में कंप्लीट की. केले जो फ्रेंच साइड में है, वहाँ से निकल के पैरिस तक साइक्ल करना होता है, वो है 300 किलोमेटर की दूरी और वो हमने 17 घंटे में कंप्लीट की. यह कॉम्पिटिशन में मैंने वर्ल रिकॉर्ड सेट किया है, क्योंकि इस कॉम्पिटिशन में जो टैंडम रन और टैंडम बाइप, जो एक साथ दौडना और एक साइड पाइप करना, वो कभी बहले नहीं किया गया. मैं बहुत गार के साथ यह भी कह सकता हूँ कि मैं पहला इंडियन हूँ, यमाचल से, बिलास्पोर से, जिसने यह कॉम्पिटिशन को कंप्लीट किया, चैलिंज को कंप्लीट किया है, और मैं वर्ल रिकॉर्ड सेट किया. मेरा नेक्स्ट कॉम्पिटिशन है, अल्ट्रमैन वर्ल चैंपिंशिप्स, जो हवाई में होता है, उसमें 10 किलोमेटर स्विम, 320 किलोमेटर साइक्लिंग और डबल माराथान, 84 किलोमेटर दोड़ना, तीन दिन के अंदर होता है, इसमें 40 आठीप्स को सेलेक्ट किया जाता ह और अल्ट्रमैन वर्ल चैंपिंशिप नुवेंबर इस साल में मैं इंडिया को वहाँ पर प्रिसेंट करोगा, मेरा एम ये है कि इस इन कॉम्पिटिशन को करते हुए, इन कॉम्पिटिशन को पार्टिस्पेट करते हुए, मैं ये भी कहना चाता हूँ कि मेरे रेगुलर ज जाब्स, लाइफ और डिस्पाइट हम लोग अपनी हेल्प में फोकस कर सकते हैं, और फोकस ही नहीं हम काफी अचीव कर सकते हैं